Hello all, welcome to Meridian Overseas. तो आज की वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो कंफ्यूज रहते हैं कि मैम यूएस जाके हम लोग को किसी से हेल्प नहीं मिलेगी, या फिर वहाँ पे इंडियन स्टूडेंट्स का नंबर बहुत ज़्यादा कम है, या फिर वहाँ जॉब्स हमें इजीली अवेलेबल ही रहेंगी, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसेस है, बहुत ज़्यादा महंगा है, एंड अगर हमें जॉब नहीं मिलती है तो हम वो एक्सपेंसेस नहीं कर पाएंगे। तो आज हमारे पास कुछ डेटा है जो कि आपकी इन सारी बातों को गलत प्रूफ कर देगा। तो स्टार्ट करते हैं। सी, सबसे पहली चीज़ है कि more than 23,20851 Indian students got enrolled in US universities for the year 2022 to 21. तो आप देख रहे हैं कितना बड़ा नंबर है जो कि इंडियन स्टूडेंट्स, सिर्फ ये इंडियन स्टूडेंट्स का ही नंबर है जो यूएस यूनिवर्सिटीज़ में एनरोल हुए थे 2020 से लेकर 2021 तक। नेक्स्ट जो डेटा है वो ये है कि यूएससीआईएस ने बोला है कि जो एक्टिव सर्विस रिकॉर्ड्स हैं उसमें से 47% या तो चाइना से हैं या तो इंडिया से हैं। 47% काफ़ी ऑलमोस्ट 50 ही परसेंट हो गया। तो आप सोच रहे हैं कि कितने इंडियन स्टूडेंट्स यूएस जाते हैं एंड कितने स्टूडेंट्स वहाँ पे पढ़ रहे हैं एंड पढ़ के रिटर्न भी आते हैं। जो नेक्स्ट चीज़ है वो ये है कि 18% of international students studying in USA are from India. 47% तो आपने देख लिया कि चाइना एंड इंडिया था। अब जो नेक्स्ट डेटा बोल रहा है कि 18% उसमें से इंडियंस है। तो अगर आप किसी भी यूएस यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं तो डेफिनेटली आपको वहाँ पे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स तो मिलेंगे ही, अपने इंडियन स्टूडेंट्स भी आपको मिलेंगे जो कि डेफिनेटली आपको हेल्प कर सकते हैं। आपकी कोई भी क्वेरी है, आपका कुछ भी है, तो वो डेफिनेटली आपको उनसे हेल्प मिल सकती है। तो जो नेक्स्ट डेटा है वो ये बोलता है कि जो 41% इंटरनेशनल या फिर जो इंडियन स्टूडेंट्स यूएस जाते हैं वो मेनली स्टेम कोर्सेज के लिए जाते हैं। स्टेम कोर्सेज आपको पता ही है, साइंस टेक्नोलॉजी रिलेटेड कोर्सेज। तो अगर आपको ऐसा कोर्स के लिए जाना है जो डिमांड में नहीं है, जिसके लिए आपको ईजिली एडमिशन मिल सकता है, तो आप स्टेम कोर्सेज को अवॉइड करके एमबीए कोर्सेज हैं और भी जिसमें जो नॉन स्टेम कोर्सेज हैं उनके लिए आप जा सकते हैं, जहाँ पे ईजिली आपको एडमिशन मिल सकता है। नेक्स्ट जो डेटा है वो ये है कि as per the data USA has 607 active unicorn companies showing exponential potential for job. तो अगर अगर आपको जॉब की दिक्कत है, लाइक मैम वहाँ जॉब नहीं मिलेंगी, ईजिली जॉब्स नहीं मिल पाती हैं या फिर जॉब्स कम हो रही हैं, तो ये भी बिल्कुल गलत है। डेटा के अकॉर्डिंग ये एक्सपोनेंशियल ग्रोथ दिखा रहा है जॉब्स में, तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ है आपके लिए। अगर आप भी ऐसे ही कंफ्यूज हैं कि मैम या फिर आपको किसी ने बहला फुसला दिया या फिर कुछ गलत इन्फॉर्मेशन दे दी है, तो आप उनको बोल सकते हैं कि नहीं, ये डेटा है, ये डेटा नेट पे आपको कहीं पे भी अवेलेबल है एंड आप बोल सकते हैं कि ये डेटा अवेलेबल है, या आप उनको शो कर सकते हैं कि ये है ट्रू फैक्ट्स। ऑलराइट, अब बात करते हैं अपनी एप्लीकेशंस की, अपने वीज़ा प्रोसेस की। अगर अभी भी आपने अपना एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट नहीं किया है या फिर आप कुछ कंफ्यूज हैं। सी मेरे पास बहुत सारी क्वेरीज आई हैं अभी रिसेंटली कि मैम हमारे पास आई ट्वेंटी आ गया है, ऑफर लेटर आ गया है, अब नेक्स्ट प्रोसेस आगे क्या करना है। आगे आप अपना वीज़ा प्रोसेस स्टार्ट करें, अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी करें और जो अपना D S one sixty form है उसको फिल करना स्टार्ट करें। अगर आपकी भी कुछ ऐसी क्वेरीज हैं तो आप मुझे मेल कर दीजिए आपकी क्वेरी application02@meridean.org पे, या फिर ऑनलाइन आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, या फिर कोई भी नियर बाय मेरिडियन ओवरसीज़ की ब्रांच में जाके अपने काउंसलर से फेस टू फेस आप बात कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें and press the bell icon ताकि आपको रेगुलर अपडेट जल्दी जल्दी मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.